चाहे आप किसी भी क्लास के student हो या फिर कर रहे हो किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी, एक चीज़ें जो आपको करनी ही पड़ेगी, चाहे आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो, चाहे आपको फॉर्मूला कंप्लीट हो, चाहे आपको सवाल आते हो या नहीं आते हो, बट एक चीज़ें जो आपको करनी ही पड़ेगी वो है आपकी calculation. अब यहाँ पर मान लीजिए आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बैठे हैं, एक सवाल में अगर आपने ज़्यादा टाइम दे दिया तो दूसरा सवाल आपका डेफिनेटली छूट जाएगा। मतलब calculation तो करना इंपॉर्टेंट है ही, साथ में टाइम भी कम कंज्यूम होना चाहिए। तो यहाँ पर मैं आपको जिस प्रकार से सात अजूबे होते हैं, सात जन्म होते हैं, सात सुर होते हैं, सात फेरे होते हैं और सात समुद्र होते हैं, उसी प्रकार से इस वीडियो में आपको मैं दूंगा सात tricks, जिसकी मदद से आपकी calculation पहले की अपेक्षा काफ़ी कम समय में हो जाएगी और आप फील करेंगे कि वास्तव में इन tricks से मेरी काफ़ी हेल्प हुई है और मेरी calculation की जो स्पीड है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। तो चलो बिना किसी देरी के देखते हैं पहली ट्रिक। अपनी फर्स्ट ट्रिक होने वाली है स्क्वायर ज्ञात करने की, जिसकी मदद से आप बहुत ही फास्ट तरीके से स्क्वायर ज्ञात कर पाएंगे। तो यहाँ पर मैं पहली ट्रिक ले रहा हूँ, मान लीजिए पैंतीस है, मुझे पैंतीस का ज्ञात करना है स्क्वायर। अब यहाँ पर कंडीशन क्या रहेगी, जिस भी संख्या के पीछे पाँच है उसका स्क्वायर आप इस ट्रिक से बहुत ही फास्ट तरीके से ज्ञात कर सकते हैं। देखो फास्ट तरीके से कैसे करेंगे उसके लिए अपन देखते हैं। मान लीजिए पाँच है तो पाँच का मुझे स्क्वायर पता है कितना होता है पच्चीस। अब पाँच के बाद में कितना है तीन, तीन के बाद में कितना आता है चार, तो आप चार को तीन से गुणा कर दोगे तो चार तिया कितना होगा बारह। ये लो, ये आ गया इसका आंसर। जी हाँ, आंसर आ चुका है मेरे प्यारों, तो यही होगा इसका आंसर। ठीक है, तो इस तरीके से आप बहुत ही फास्ट तरीके से स्क्वायर ज्ञात कर सकते हैं अगर उसकी संख्या के पीछे पाँच है तो। यहाँ पर मैं एक और एग्जांपल ले लेता हूँ। मान लीजिए कोई संख्या हो सकती है पिचहत्तर, ठीक है। अब मुझे पिचहत्तर का स्क्वायर ज्ञात करना है तो मैं कैसे ज्ञात करूंगा, तो पाँच का स्क्वायर कितना होता है पच्चीस, सात के बाद में कितना आता है आठ, आठ को सात से गुणा कर दो, आठ सत्ते छप्पन, ये हो गया इसका आंसर। तो I hope आपको ट्रिक समझ में आ गई होगी। अब ये ट्रिक आप काम में खा लेंगे। तो यहाँ पर इसको काम में लेने के लिए आप जहाँ भी calculation आती है, मान लीजिए आपको सात बटे दो का स्क्वायर निकालना है, ठीक है। अब सात बटे दो का आप सात का स्क्वायर निकालोगे, फिर दो का स्क्वायर निकालोगे, चार भी उसमें भाग दोगे तो बहुत ही डिफिकल्ट हो जाएगा। इसको सॉर्ट करने के लिए आप क्या करेंगे, सात में दो का भाग देंगे तो कितना आएगा तीन पॉइंट पाँच, ठीक है। इसका स्क्वायर आप निकाल सकते हैं। अब मुझे पाँच का पता है कितना होगा पच्चीस, तीन का कितना होता है, तीन के बाद में कितना होता है चार, तो चार को तीन से गुणा करेंगे कितना आ जाएगा बारह, ठीक है। तो यहाँ पर ये हो जाएगा इसका स्क्वायर। तो इस तरीके से आप calculation में इस संख्या को काम में ले सकते हैं और इस ट्रिक को आप बहुत ही आसान तरीके से यूज कर सकते हैं और बहुत ही स्पीड से ये आंसर देती है। अब यहाँ पर आप सोच रहे होंगे कि सर जरूरी थोड़ी जिस भी संख्या का हमें स्क्वायर निकालना हो उसके पीछे पाँच हो तो फिर क्या करेंगे, तो उसके लिए निकल कर आती है अपनी सेकंड ट्रिक। उसके लिए आपको क्या करना है, बहुत ही सिंपल मैं आपको बता देता हूँ। जैसे मान लीजिए मुझे तिरपन का स्क्वायर ज्ञात करना है, ठीक है। अब मैं तिरपन का स्क्वायर कैसे ज्ञात करूंगा, पहले अब इसमें वो पाँच वाली ट्रिक तो लगेगी नहीं, तो यहाँ पर सेकंड ट्रिक अपनी निकल के आएगी। सेकंड ट्रिक क्या रहेगी, आपको क्या करना है, तीन का स्क्वायर आपको पता है कितना होता है नौ। अब यहाँ पे क्या करना है, आपको दो डिजिट में लिखना है, तो दो, दो डिजिट में करने के लिए मैं इसको क्या लिख दूंगा जीरो नौ, ठीक है। पाँच का स्क्वायर कितना होता है आप मेरे को बताइए, कितना होगा? पच्चीस, ठीक है। तीन का स्क्वायर लिख दिया, पाँच का स्क्वायर लिख दिया। अब आपको बहुत ही सिंपल तरीके से सेकंड स्टेप आपको याद रखना है। पाँच को तीन से गुणा करो, पाँच तीन पंद्रह, और पंद्रह को दो से गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा? तीस। अब आपको एक अंक छोड़ के तीस इसमें जोड़ देना है, ठीक है। तो नौ जीरो आठ दो ये हो जाएगा इसका स्क्वायर। तो इतनी सिंपल तरीके से आप किसी भी संख्या का स्क्वायर ज्ञात कर सकते हैं, चाहे उसके पीछे पाँच हो या नहीं हो, ठीक है। अगर पाँच है तो आप फर्स्ट वाली ट्रिक लगाए, नहीं है तो ये वाली ट्रिक लगाए। चलो इसका एक और एग्जाम्पल अपन देख लेते हैं। मान लीजिए मुझे स्क्वायर याद करना है सत्ताईस का। अब मैं कैसे याद करूंगा, यहाँ पर पाँच तो नहीं है तो मैं क्या करूंगा, सात का स्क्वायर कितना होता है उनचास, दो का स्क्वायर कितना होता है चार, तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा जीरो चार। अब दो को सात से गुणा करेंगे चौदह, चौदह को दो से गुणा करेंगे कितना हो जाएगा अट्ठाईस। तो मैं यहाँ पे इसको एक अंक छोड़ के अट्ठाईस जोड़ दूंगा। इसको यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, इसको छोड़ के फिर जोड़ना है। तो नौ बारह, ठीक है, सात, तो सात सौ उनतीस हो जाएगा सत्ताईस का स्क्वायर। तो इस ट्रिक की मदद से आप किसी भी नंबर का स्क्वायर निकाल सकते हैं बहुत ही फास्ट तरीके से। बट मैं आपको एक और इजी ट्रिक दूंगा जिसकी मदद से आप 50 के आसपास वाले नंबर की स्क्वायर निकालेंगे, वो भी इससे भी कम समय में। मान लीजिए मुझे स्क्वायर निकालना है 48 का, ठीक है। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, एक संख्या आप याद रख लेंगे 25, ठीक है, 25 को आप याद रख लेंगे। अब मुझे 48 का स्क्वायर निकालना है तो मैं क्या करूंगा, अब आप मेरे को बताइए 48 कितना कम है, 50 से कितना कम है। मैंने बोला ना 50 के आसपास, तो 48 50 से कितना कम है दो। तो आप क्या करेंगे, दो का स्क्वायर लिखेंगे, कितना होगा जीरो चार, और वही दो आप 25 में से घटा देंगे, क्योंकि कम है तो आप 25 में से भी इसको घटा देंगे तो कितना बचेगा यहाँ पे तेईस। जी हाँ, यह आ गया इसका आंसर, ठीक है। एक और अपन नंबर ले लेते हैं, मान लीजिए मैंने दोबारा से ले लिया तिरपन, ठीक है, तिरपन का मुझे स्क्वायर निकालना है तो 50 से कितना ज़्यादा है ये तीन, तो आप क्या करेंगे तीन का स्क्वायर लिखेंगे पहले तो यहाँ पे, ठीक है, जीरो नौ। अब क्या करेंगे आप तीन को पच्चीस में जोड़ देंगे तो कितना होगा अट्ठाईस, तो ये आ गया इसका आंसर। ओके, तो इस प्रकार से आप और भी इजीली इसको कंप्लीट कर सकते हैं। तो मैंने आपको स्क्वायर की तीन ट्रिक दी। अब अपन बात करते हैं मल्टीप्लाई की ट्रिक की। अभी तक मैंने जो आपको सौ ट्रिक दी उनकी मदद से आप किसी भी नंबर का स्क्वायर ज्ञात कर सकते हैं बहुत ही कम समय में। अब अपन बात करते हैं मल्टीप्लाई की। मल्टीप्लाई कैसे करेंगे वो भी कम समय में, तो उसके लिए आपको मैं पहली ट्रिक दे रहा हूँ। अगर आपका मल्टीप्लाई वाला नंबर सौ के आसपास है, जैसे मान लीजिए मेरे पास एक नंबर ले लेता हूँ मैं एक सौ दो इंटू मुझे एक सौ चार करना है, ठीक है। अब आप मेरे को बताइए इनको अगर अपने ऐसे गुणा करेंगे तो बहुत ही टाइम लग जाएगा, तो यहाँ पर आप लेंगे सौ ट्रिक। अब सौ ट्रिक मैं समझा देता हूँ तो थोड़ा सा टाइम लगेगा, बट बाद में आप बहुत ही फास्ट तरीके से करेंगे, माइंड में आप आंसर निकाल देंगे। तो यहाँ पर सौ से कितना ज़्यादा है दो, ये सौ से कितना ज़्यादा है चार। मैंने आपसे कहा था सौ के आसपास, तो आप, आपको देखना है सौ से कितना ज़्यादा है या सौ से कितना कम है। तो ये सौ से दो ज़्यादा है, सौ से चार ज़्यादा है। अब आप क्या करेंगे, दो को चार से गुणा कर देंगे तो आठ आएगा, ठीक है। बट आपको ध्यान रखना है दो डिजिट में हम लिख लेते हैं, दो डिजिट में लिखेंगे तो यहाँ पर मैं एक जीरो लगा देता हूँ, ठीक है। अब अपन बात करते हैं एक सौ दो में चार जोड़ दो तो कितना हो जाएगा ये एक सौ छः, तो ये हो जाएगा इसका आंसर। जी हाँ, आ गया आंसर।
तो आपको समझ में आ गया होगा, अगर समझ में नहीं आया है तो कोई बात नहीं, अपन एक और एग्जांपल देख लेते हैं, बहुत ईजिली आप समझ पाएंगे। तो एक सौ तीन इंटू एक सौ सात, ठीक है। अब आप मेरे को बताइए सौ से कितना ज़्यादा है, तीन, ये सौ से कितना ज़्यादा है, सात। तो मुझे क्या करना है, सात को तीन से गुणा करूंगा तो सात या इक्कीस, और सात को एक सौ तीन में जोड़ दो तो कितना हो जाएगा, एक सौ दस। तो ये आ गया इसका आंसर। इतना आसान है, आप इतने आसान तरीके से मल्टीप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। अब मान लीजिए नंबर सौ से कम है, ये तो सौ से ज़्यादा वाले हो गए, तो मान लीजिए मुझे अंठानवे इंटू यहाँ पे मैं ले लेता हूँ, कुछ भी नंबर ले सकते हैं आप, अंठानवे इंटू में ले लेता हूँ यहाँ पर तिरानवे, ठीक है। अब मुझे इसका मल्टीप्लाई करना है, वो भी सौ ट्रिक से, तो मैं कैसे करूँगा। अब आप मेरे को बताओ सौ से कितना कम है, माइनस दो, ये सौ से कितना कम है, माइनस सात, तो मैं सात को दो से गुणा करूंगा तो कितना हो जाएगा, चौदह, ठीक है। और आप क्या करेंगे, अंठानवे में से सात को घटा देंगे, क्योंकि कम है तो आप सात को घटाएंगे, तो अंठानवे में से सात जाएगा तो कितना बचेगा, इक्यानवे, और ये हो गया आपका आंसर, ठीक है। तो इस तरीके से आप बड़ी इजीली आप किसी भी संख्या का मल्टीप्लाई कर सकते हैं, अगर वो सौ से ज़्यादा या सौ से आसपास है, कम ज़्यादा कुछ भी हो सकता है, तो आप इसका मल्टीप्लाई इस ट्रिक से कर पाएंगे। यहाँ पर आप सोच रहे होंगे कि सर हमें जिस संख्या का मल्टीप्लाई करना है जरूरी थोड़ी है वो संख्या सौ के आसपास ही हो, कुछ भी हो सकती है, कुछ भी हो सकती है, तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। फिर आप यहाँ पर इस ट्रिक को लगाएंगे, कुछ भी संख्या, मैंने बोला कुछ भी संख्या, कोई लिमिट नहीं है। मान लीजिए मुझे सैंतालीस, ठीक है, मान लीजिए मुझे सैंतालीस और यहाँ पे मैं ले लेता हूँ तिहत्तर, ठीक है, मुझे इसका मल्टीप्लाई करना है। अब बताइए कोई कनेक्शन है क्या इसमें, सैंतालीस कहाँ है, तिहत्तर कहाँ है, कोई दिक्कत नहीं, कोई कनेक्शन नहीं है, बट इसका भी स्क्वायर आप कर पाएंगे बहुत ही ईजी तरीके से। पहले आप समझ लीजिए, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको समझा रहा हूँ, फिर बाद में अपन पास्ट से करेंगे calculation. तो यहाँ पर आप देखिए मुझे सैंतालीस इंटू तिहत्तर करना है। अब नॉर्मल तरीका तो आपको आता ही है। अब अपन बात करते हैं, आपको क्या करना है, सात को तीन से इंटू करना है, ठीक है। सबसे पहले आपको इस ऊपर वाली संख्या को नीचे वाली संख्या से इंटू करेंगे, तो यहाँ पर आप इसको इंटू कीजिए, सात को तीन से इंटू करेंगे कितना आएगा, इक्कीस, तो इक्कीस का लिखेंगे आप एक, ठीक है, और दो को दे देंगे आप कैरी, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, यहाँ पर आप करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई, तो यहाँ पर सात को तीन से किया, आप सात को करेंगे अपन सात से, तो सात सात और उनचास, और यहाँ पर आप करेंगे तीन को चार से, तो कितना हो जाएगा बारह, ठीक है। इनको आप सबको जोड़ देंगे, तो जोड़ेंगे तो ये कितना हो जाएगा अपना तेरह, और यहाँ से लगे एक और पाँच एक छः, तिरसठ। अब तिरसठ का क्या करेंगे, आप तीन लिखेंगे और छः को दे देंगे कैरी, ठीक है। चार को सात से मल्टीप्लाई कीजिए, वापस इसी को मल्टीप्लाई कर लेंगे तो सात चौक अट्ठाईस और अट्ठाईस और छः कितना हो जाएगा चौंतीस, तो ये आ गया इसका आंसर, ठीक है। इस प्रकार से आप किसी भी संख्या का मल्टीप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पर टाइम लगा, बट टाइम नहीं लगेगा, विश्वास कीजिए टाइम नहीं लगेगा, आपको प्रैक्टिस करनी है। तो यहाँ पर एक और एग्जांपल अपन लेते हैं रैंडमली कोई भी। मान लीजिए मुझे इक्कीस और चौबीस का मल्टीप्लाई करना है, तो मैं कैसे करूंगा, पहले चार को चार से मल्टीप्लाई करूंगा तो चार आ जाएगा, चार को दो से करूंगा आठ, दो को इधर करूंगा आठ, दो दस, दस का जीरो अस्सी लगे एक, दो दो चार, चार एक पाँच, ठीक है, ये आ गया इसका मल्टीप्लाई। एक और एग्जाम्पल अपन लेके देख लेते हैं। मान लीजिए मुझे मल्टीप्लाई करना है चौहत्तर और तियालीस का, ठीक है, इसका मुझे मल्टीप्लाई करना है। अब इसका मल्टीप्लाई मैं कैसे करूंगा बताओ आप, चार तीन बारह, तो बारह के दो, एक को अपन डालेंगे कैरी में, सात या इक्कीस, ठीक है, चार चौक सोलह, इनको आप जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा एक अड़तीस, अड़तीस का लेंगे आप आठ, तीन को देंगे कैरी में, सात चौक अट्ठाईस और तीन इकतीस। तो इस प्रकार से आप किसी भी संख्या का मल्टीप्लाई बहुत ही आसान तरीके से कर सकते हैं। अब उम्मीद करता हूं आपको ये ट्रिक बहुत ही हेल्प करेगी। आप जहां भी कैलकुलेशन करें इन ट्रिक के उपयोग में ले तो बहुत ही कैलकुलेशन में आपका बहुत ही टाइम बचेगा। तो उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो कर दीजिए लाइक, और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारी खानदान का आप भी हिस्सा बन सकते हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक।